Hello everyone, welcome back to my channel Nivi की रसोई। सो फ्रेंड्स, आज हम करेंगे Fireless Cooking, यानी कि बिना गैस की फ्लेम को चालू किए आज हम इंस्टेंट सैंडविचेस बनाकर तैयार करेंगे। यदि आप Fireless Cooking competition में पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो आज की ये रेसिपी एकदम परफेक्ट है आप लोगों के लिए। कंपटीशन के अलावा ये सैंडविचेस आप घर में बच्चों को बनाकर भी दे सकते हैं। ये kids special sandwiches आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। ज़्यादा देर ना करते हुए आइए रेसिपी को शुरू करते हैं। सो instant sandwiches बनाने के लिए मैंने यहाँ पर कुछ सब्जियाँ ली हैं जिन्हें मैंने एकदम फाइनली चॉप्ड कर लिया है वेजिटेबल चॉपर से। तो यहाँ पर मैंने ली है प्याज, टमाटर, गाजर और खीरा यानी कि ककड़ी और एक अमरूद यानी कि जामफल मैंने यहाँ पर लिया हुआ है। तो सभी सब्जियों को मैंने एकदम फाइनली चॉप्ड कर लिया है और आप देख सकते हैं बाकी के इंग्रेडिएंट्स हम इसमें ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने डाल दिया है दो से तीन चम्मच टमाटो केचप और दो चम्मच मैंने यहाँ पर डाला है मेयोनीज़, एक चम्मच ग्रीन चिली सॉस मैंने इसमें डाल दिया है। दोस्तों, इसके अलावा कोई और सब्जियाँ आप ऐड करना चाहते हैं जो कि हम कच्ची खाते हैं वो भी आप ऐड कर सकते हैं और इनमें से कोई सब्जियाँ आपके पास नहीं है तो स्किप भी कर सकते हैं। इसके साथ ही एक चम्मच मैंने डाल दिया है चिली फ्लेक्स, थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा चाट मसाला हम इसमें डाल देंगे। इसके साथ ही नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। और यहाँ पर अब हम ऐड कर रहे हैं ऑरिगेनो, तो यहाँ पर वन टीस्पून ऑरिगेनो मैंने इसमें ऐड कर दिया है। इसके अलावा कोई और मसाले या सॉस आप इसमें ऐड करना चाहते हैं तो वो भी ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं सब इंग्रेडिएंट्स डालने के बाद हम स्टफिंग को बहुत अच्छे से मिला लेंगे। ध्यान रखिए अच्छे से आपको इसे मिलाना है जिससे कि कहीं पर सॉस कम कहीं पर ज़्यादा ना लगे। और सभी इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिलाने के बाद आप देख सकते हैं हमारी ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, हेल्दी और डिलीशियस सैंडविचेस की स्टफिंग बनकर तैयार हो चुकी है। तो अभी के लिए इसे साइड में रख दीजिए। यहाँ पर मैंने ब्रेड के स्लाइस ले लिए हैं और यहाँ पर मैंने चार ब्रेड के स्लाइस लिए हैं पहले। तो पहले मैं आपको दो सैंडविचेस बनाकर बता रही हूँ। तो सबसे पहले आपको करना क्या है कि इसे कट कर लेना है गोल शेप में। कोई भी टिफ़िन बॉक्स का ढक्कन या फिर आपके पास कटर हो उससे आप इसे कट कर सकते हैं। तो मैंने इसे राउंड शेप में कट कर लिया है और आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर चार ब्रेड के स्लाइस को कट किया है। तो एक ब्रेड के स्लाइस पर हम लगा देंगे टमाटो केचप और दूसरी ब्रेड के स्लाइस पर हम लगाएँगे मेयोनीज़ यानी कि वाइट सॉस। तो यहाँ पर आप इसके अलावा ग्रीन चटनी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अगर आपके पास ग्रीन चटनी अवेलेबल है या फिर आप बनाना चाहते हैं तो ग्रीन चटनी भी आप इसकी जगह लगा सकते हैं। तो चम्मच से आपको पूरे में अच्छे से स्प्रेड कर देना है। टमाटो केचप और मेयोनीज़ लगाने के बाद हम इसके ऊपर लगाएँगे स्टफिंग। तो हमारी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और डिलीशियस वाली स्टफिंग आप इसके ऊपर लगा दीजिए। हम चाहते तो सारी सब्जियों को गोल शेप में भी कट कर सकते थे, लेकिन अगर आप इस तरह से एकदम फाइनली चॉप्ड करके सब्जियों को इसमें लगाएंगे तो हर एक बाइट में सब्जियों का टेस्ट आएगा।
वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है दोस्तों। अगर हम बड़े बड़े पीसेस में सब्जियों को कट करते हैं तो सब्जियों का टेस्ट कहीं पर आता है, कहीं पर नहीं आता है। और ऐसे अगर आप एकदम फाइनली चॉप्ड करके इसमें स्टफिंग बनाते हैं तो सब्जियों का टेस्ट हर एक बाइट में आता है। और आप देख सकते हैं स्टफिंग को अच्छे से फैलाने के बाद पूरे में मैंने इसे ऊपर से कवर कर दिया है दूसरी ब्रेड के स्लाइस से। और इसी तरह से आपको बाकी की सैंडविचेस भी बनाकर तैयार कर लेनी है। इसे अट्रैक्टिव दिखाने के लिए यहाँ पर मैं इस तरह से सॉस इसके ऊपर से डाल रही हूँ। तो सॉस को मैंने एक पॉलीथिन में डाल लिया है, जिस तरह से हम कोन बनाते हैं, मेहंदी लगाते हैं, बिल्कुल उसी तरह से हमें इसे करना है। तो सॉस को एक पॉलीथिन में भरने के बाद मैंने इसे कट कर लिया है साइड से। कट करने के बाद इस तरह से हम रैंडमली कोई भी डिज़ाइन बना देंगे। इससे सैंडविचेस दिखने में बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लगेंगी और खाने में तो टेस्टी लगेंगी ही दोस्तों। कोई भी कुकिंग कंपटीशन में हम पार्टिसिपेट करते हैं, सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है टेस्ट के साथ आप कैसे प्रेजेंट करते हैं अपनी डिश को। तो ये बहुत अच्छा तरीका है, इस तरह से आप प्रेजेंट कर सकते हैं। तो एक दूसरी पॉलीथिन में मैंने म्यूनीस भी ले लिया है और म्यूनीस को भी मैं इस तरह से अपोजिट साइड से डिज़ाइन बना दूँगी और आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने सैंडविचेस बनाकर तैयार कर ली हैं। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिए, साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे अमेजिंग रेसिपीज़ के वीडियोस देखने के लिए। हम जल्दी ही हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।